नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका MP ACADEMY के यूट्यूब चैनल पर। आज हम आपके लिए मैथ का एक नया टॉपिक लेकर आए हैं जिसका नाम है LCM & HCF। दोस्तों, कंपटीशन एग्ज़ाम की <clears throat> के सभी एग्ज़ामों में एलसीएम और HCF से दो से तीन क्वेश्चन बनते हैं, इसलिए ये अपने आप में एक महत्वपूर्ण टॉपिक है और काफ़ी सरल है, बस थोड़ा सा लॉजिक समझने की बात है। तो इसमें हम विथ एग्जाम्पल, लॉजिक और एग्जाम्पल के साथ शॉर्ट ट्रिक्स करेंगे। विद इन आप 10 से 5 सेकेंड, 10 से 20 सेकेंड के अंदर कुछ आंसर निकाल लें, ठीक है। चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। एक बात और बताना चाहता हूँ, अगर आप मैथ के बाकी टॉपिक्स, मैथ या रीजनिंग के बाकी टॉपिक देखना चाहते हैं तो हमारी playlist में जाइएगा, वहाँ पर आपको मैथ और रीजनिंग के सभी टॉपिक के वीडियो उपलब्ध हो जाएंगे, ठीक है। चलिए आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं, LCM और HCF। थोड़ा सा ये बता देना चाहता हूँ कि जो HCF होता है ना, ये होता है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, है ना, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर होता है, और जो LCM होता है वो लीस्ट कॉमन मल्टीपल होता है, ठीक है। इतना जान लिए। अब इनके थोड़ा बेसिक के बारे में जान जाते हैं कि ये वर्क कैसे करते हैं, इनकी फंक्शनिंग क्या है, ठीक है। ठीक है, तो चलिए बेसिक जान लेते हैं कि ये HCF और LCM होता क्या है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ LCM, यहाँ पे लिख दिया मैंने HCF, और एक छोटा सा कोई नंबर ले लेते हैं, छोटे से सरल से नंबर लेंगे ताकि आपको समझ में आए। मैं ले लेता हूँ 4, 8 एंड 12, ठीक है। इसका हमको निकालना है क्या, LCM, और इसी का निकालना है HCF। तो सबसे पहले मैं आपको निकाल, निकाल के बताता हूँ किस ट्रिक, किस तरीके से जो आपने स्कूल में पढ़ा है, ठीक है। फिर उसके बाद ट्रिक बताएंगे। तो आप क्या करते थे, सिंपली 4, 8 और 12 को लिख लेते थे ऐसे। फिर अब इसको काटते थे तो सब 2 से कट रहे हैं, तो यहाँ पे 2 लिखा, 2 दूनी 4, 2 चौको 8, 2 छक्का 12, फिर 2 से कट जाएगा, 2 एक कम 2, 2 दूनी 4, 2 तिहाई 6, ठीक है, इस तरह से। फिर ये 2 से एक बार कटेगा, 1 1 3, फिर एक बार 3 से कट जाएगा, तो यहाँ पे सभी जगह क्या जाएगा, 1 1 1, मतलब कि इसका LCM जो हो क्या हो जाएगा, 2 इंटू 2 इंटू 2 इंटू 3। इसका मल्टीपल कर लें, 3 दूनी 6, 6 दूनी 12, 12 दूनी 24। तो इन 4, 8 और 12 का जो LCM है वो कितना आ जाएगा, 24, इस मेथड से, ठीक है। यहीं अगर हमको क्या करना हो, इसका HCF निकालना हो तो वो कैसे निकालते थे, जोड़े बना के, है ना। जोड़े लिख लेता हूँ, 4, 8 और 12 का निकालना है क्या, HCF। तो आप 4 के करते थे मल्टीप्लाई, तो 4 का क्या हो जाएगा, 2 गुणे 2, 8 का कितना हो जाएगा, दो गुणे दो गुणे दो। इसी तरह से बारह का कितना हो जाएगा, two into two into three. फिर अब इस पर अपन कॉमन देखा करते थे कि जो सब में कॉमन हो उसको ले लेना। तो इसमें देखिए दो कॉमन है तीनों में, तो एक दो ले लिए। फिर इसमें दो कॉमन है यहाँ पे भी, तो एक दो ले लिए। मतलब एक इसका एल एच सी एफ कितना आ गया, ये एच सी एफ निकाला ना, H C F highest common factor, तो ये कितना आ गया हमारा, फोर आ गया। तो ये मेथड यूज नहीं करनी है यहाँ पे, क्योंकि अगर इस मेथड से करोगे बड़ी बड़ी संख्याएं आएंगी तो उसमें टाइम लगता है, ठीक है। अभी एग्जाम्पल करेंगे, क्वेश्चन करेंगे तो समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो जो ट्रिक है मैं वो ट्रिक बताना बताना चाहता हूँ। जैसे अपने पास नंबर लिखें चार आठ बारह, इसका निकालना है क्या, एच सी एफ, ठीक है। तो सिंपली आपको करना क्या है, <clears throat> जैसे कि इसमें क्वेश्चन में तो, तो सबसे पहले आप डिफरेंस निकालो, ठीक है, किन्हीं भी दो नंबर्स का, चाहे इसका या इसका। जब आप क्वेश्चन करोगे तो आपको छोटे से छोटा डिफरेंस निकालना है ताकि आपको ज़्यादा फैक्टर ना करना पड़े। मैं क्या बोल रहा हूँ इसका मतलब आपको जब मैं सॉल्व करूँगा तो समझ में आएगा, ठीक है। अब इन दोनों का डिफरेंस निकाल दो, किसका, आठ और चार का कितना आएगा, चार। डिफरेंस निकालने के बाद ये देखो क्या इस चार से ये तीनों संख्याएं जो ऊपर गिवन हैं, जैसे ये चार आठ और बारह, तीनों डिविजिबल हैं क्या, ये चेक करना। तो चार एकम चार, चार दूनी आठ, चार तीन बारह, तीनों कट गई, ये इन दोनों का डिफरेंस है चार, और इस चार से ये तीनों संख्याएं क्या हो रही हैं, डिविजिबल हैं, यानी कि कट रही हैं, विभाज्य हैं। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, एच सी एफ डायरेक्ट, ठीक है। आप समझ गए होंगे। थोड़ा बड़े बड़े शब्द लेते हैं, बड़े बड़े अंक लेते हैं, ले लेते हैं, जैसे बारह <clears throat> बारह पंद्रह और ले लिया कितना, अठारह, ठीक है। अब देखो डिफरेंस लो, सबसे पहले क्या करो, डिफरेंस कितना आ जाएगा, तीन, बारह और तीन पंद्रह। क्या इस तीन से ये तीनों संख्याएं कट रही हैं, देखो तीन चौको बारह, तीन पाँचे पंद्रह, तीन छंग अठारह, कट रही हैं, मतलब इनका H C F highest common factor क्या हो जाएगा, थ्री, आंसर, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे एलसीएम कैसे निकालना है। तो एलसीएम निकालने के लिए क्या करना है, जिस तरह से जैसे अपन को दिया है चार आठ बारह, ठीक है। तो या तो आप सिंपली इस तरीके से निकालो चार आठ बारह को, ठीक है, चार आठ बारह को, तो इस इसको आप दो से मत काटो, ये देखो कि हाईजेस्ट ये किस नंबर से कट रही है। तो चार आठ बारह है, ये हाईजेस्ट चार से कट रही है, चार एकम चार किया, चार दूनी आठ, चार तीन बारह। अब इनको भी यहाँ पे मत लिखो क्योंकि ये क्या आ गए हैं, प्राइम फैक्टर्स हैं दो और तीन, अब ये किसी से नहीं कटेंगे, दो दो से कट जाएगा, तीन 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 से, तो इसको मल्टीप्लाई कर लो सिंपली, चार गुणे दो गुणे तीन, यानी कि चार दूनी आठ तिहाई चौबीस आ जाएगा, ठीक है, एलसीएम। इस तरीके से कर सकते हो। या फिर एक और तरीका क्या है कि चार आठ बारह इस तरह से लिखे, इनके प्राइम फैक्टर्स लिख लो, किसके, इनके अलग अलग, ठीक है। तो मैं अलग अलग इनके प्राइम फैक्टर लिखता हूँ। दो का क्या आ जाएगा, दो गुणे दो, इसका क्या आएगा, दो गुणे दो गुणे दो, इसका आएगा दो गुणे दो गुणे तीन, ठीक है। अब जो तीनों में कॉमन होता है उसको एक बार लिखना है, तीनों में या दोनों में, ठीक है। तो जैसे ये दो, ठीक है, ये दो कॉमन है, देखो इसमें भी इसमें भी, तो एक दो लिख लिया। फिर ये दो इसमें कॉमन है और इसमें भी कॉमन है, ठीक है, तो एक और दो लिख लिया। फिर यहाँ पर क्या है, टू, तो इस टू को लिख दो, अकेला है ये। फिर क्या एक बचा क्या, तीन, तो दो दो दूनी चार, दूनी आठ तिहाई चौबीस। किसी भी मेथड से करो कर आएगा वही। अब यहाँ मैं समझा रहा हूँ इसलिए टाइम लग रहा है, नहीं तो इस मेथड से बहुत जल्दी होता है, ठीक है। इस मेथड से जल्दी हो जाता है कि इसके प्राइम फैक्टर्स लिख लो, लेकिन अब बड़ी बड़ी संख्याएँ होंगी उसके प्राइम फैक्टर्स तो अपन को पता नहीं होंगे इतने डायरेक्ट। चार है तो दो गुणे दो पता है, लेकिन यहीं चार सौ छियासी लिख दें तो दो गुणे कितना लिखोगे इसको, इसलिए जो ये वाला मेथड है चार आठ बारह, इसमें ये चेक करो कि सबसे बड़ा ऐसा कौन सा नंबर है जिससे ये तीनों कट रहे हैं, उससे काटो, फिर काटते जाओ जब तक कि वन ना आ जाए, ठीक है, और उनका मल्टीपल करके एलसीएम निकल आएगा, ठीक है। तो अब अपन डायरेक्ट समय वेस्ट ना करते हुए क्या करते हैं, क्वेश्चन करते हैं, ठीक है। चलिए, तो क्वेश्चन नंबर एक आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। पांच अंकों की वह सबसे छोटी संख्या कौन सी है जो बारह, पंद्रह और अठारह से पूर्ण रूपेण विभाजित हो, ठीक है। तो ये पहला क्वेश्चन है, इसको मैं अच्छे से समझाना चाहता हूँ तो थोड़ा टाइम लगेगा, ठीक है, समझना। पांच अंकों की कोई संख्या है जो कि इनमें से है, ठीक है, जो बारह, पंद्रह और अठारह से पूर्ण रूप रूपेण विभाजित होती है, ठीक है, इसको समझना है अपन को। इस क्वेश्चन में ये क्वेश्चन बन जाएगा तो आगे के जो दो तीन है उसमें प्रॉब्लम नहीं जाएगी। देखिए, तो सबसे पहले मैं आपको बता दे, पहले इसका एलसीएम निकाल के बता देता हूँ, ठीक है। बारह पंद्रह, अब आपको ये सोच रहे होंगे कि मैं डायरेक्ट एलसीएम निकाल रहा हूँ, कैसे पता चला एलसीएम निकालना है, तो वो आप देख के ही समझ जाओगे, बस थोड़ा सा इंतज़ार कर लो। बारह पंद्रह लिखो, बारह पंद्रह अठारह, इसका एलसीएम निकालते हैं, ठीक है। तो छोटे नंबर्स हैं तो इसको डायरेक्ट मैं यहीं पे फैक्टर कर लेता हूँ, इसके प्राइम फैक्टर्स। इसको क्या लिख सकता हूँ, दो दूनी चार तिहाई बारह, पाँच तिहाई पंद्रह, दो गुणे तीन, तीन दूनी छः, त्रिक अठारह, ठीक है, लिख दिया इसको। <clears throat> अब क्या करना है, पेयर बना लो, थ्री थ्री थ्री, तो एक थ्री लिख लिए। फिर ये यहाँ पर एक दो है, यहाँ पर एक दो है, तो एक दो लिख लिए। फिर यहाँ पर एक सिंगल थ्री बचा है, थ्री लिख लो। यहाँ पर एक फाइव बचा है, फाइव लिख दो। यहाँ पर एक टू बचा है, इस टू को लिख दो, बराबर के बावन लिख गया इंटू टू बराबर। तो देखो कितना जाएगा, तीन दूनी छः, छः त्रिक अठारह, अठारह पंचे नब्बे और नौ दूनी अठारह एक सौ अस्सी। तो एलसीएम हमारा कितना आ गया, एक सौ अस्सी, ठीक है। इसको मैं मिटा देता हूँ। ये बारह, पंद्रह और अठारह, इसका एलसीएम, एलसीएम कितना आ गया है, एक सौ अस्सी, ठीक है। तो एलसीएम का मतलब क्या होता है, ली, लीस्ट कॉमन मल्टीपल का मतलब ये होता है कि जो एलसीएम है ना, इन नंबर्स से जिनका ये एलसीएम है इन सबसे डिविजिबल होगा। मतलब बारह से इसको काटोगे कट जाएगा, देखना बारह एक कम बारह बचा छः, बारह पंचे साठ, कट गया, ठीक है। पंद्रह से चेक कर लो, पंद्रह एक कम पंद्रह, तीन बचा पंद्रह दूनी तीस, बारह आ गया, कट गया। फिर अठारह से चेक करो, अठारह धाम एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी, ठीक है। तो जो एलसीएम होता है वो इन तीनों नंबर से क्या होता है, डिविजिबल होता है या भाज्य, विभाज्य, विभाजित होता है, ठीक है। अब लॉजिक सुनना, हमने क्या बोला कि क्वेश्चन में क्या बोला है कि बारह पंद्रह अठारह से पूर्ण रूपेण विभाजित है, ऐसी पांच अंकों की संख्या निकालनी है। तो ये जो बारह पंद्रह अठारह ये नंबर है, इस इन नंबर्स से इनका एलसीएम एक सौ अस्सी है, ये पूर्णतः विभाजित है, ठीक है। इनका एलसीएम इन तीनों नंबर से पूर्णतः विभाजित है, तो जो पांच अंकों की संख्या होगी, जो पांच अंकों की संख्या होगी, अगर इनके एलसीएम से डिवाइड हो जाए पूरी तरह से, शेषफल एक भी ना बचे, ठीक है। अगर कहने का मतलब ये है कि अगर इस एलसीएम से ये पांच अंकों की संख्या डिवाइड हो जाए तो ये जो पांच अंकों की संख्या है अलग-अलग इन तीनों संख्याओं से भी डिवाइड हो जाएगी, ठीक है। बस यही समझना था। एलसीएम से, इस एलसीएम से ये एलसीएम जो है इन तीनों संख्याओं से डिविजिबल है, तो ये पांच अंकों की जो संख्या है वो भी, वो अगर इस एलसीएम से डिविजिबल हो जाए तो इन तीनों अंकों से भी डिविजिबल हो जाएगी पांच अंकों की संख्या, ठीक है। चलो समझ गए। अब मतलब जिस भी क्वेश्चन में इस तरह का आएगा कि दो अंकों की संख्या, तीन अंकों की संख्या और इस तरह से नंबर दे देंगे कि पूर्ण रूप से विभाजित हो जाती है, तो आप सिंपली क्या करोगे कि जो संख्याएँ दी हैं कि इनसे पूर्ण रूप विभाजित होती है तो उन संख्याओं का एलसीएम निकाल दो और एलसीएम से उस अंकों की संख्या को डिवाइड कर दो। तो जो आप, तो जो अंक, जो अंकों की संख्या चाहे जितने दो हों, तीन हों, कितने भी हों, अगर वो दो या तीन अंकों की संख्या एलसीएम से डिवाइड हो जाती है तो अलग-अलग वो दी हुई संख्याओं से भी विभाजित हो जाएगी। इतना याद रखना है, ठीक है। लॉजिक है, याद क्या रखना है यार। फिर तो अपन को, अपन ने क्या सीखा कि इन तीन संख्याओं का, यानी कि बारह, पंद्रह और अठारह का जो एलसीएम आया एक सौ अस्सी, अगर इससे इन पांच अंकों की संख्या जो कि चार ऑप्शन है इनमें से जो पूरी तरह से कट जाएगी वही संख्या इन तीनों से भी डिविजिबल होगी। ये अपना सारांश निकला, ठीक है। तो इसी मेथड से कर लेते हैं। सबसे पहले देखो one zero zero option number एक से one zero one one zero अठारह जीरो, इसको देखो अठारह से वन जीरो वन पूरी तरह कटेगा क्या? नहीं कटेगा, तो ऑप्शन नंबर एक क्या हो गया? गलत, यानी कि एलिमिनेट करके कर दी उसको। ऑप्शन नंबर दूसरा चेक करो एक सौ अस्सी, ये <clears throat> तीन से काटो इसको, तीन छंग अठारह साठ आ जाएगा। इसको काटो तीन त्रिकाई नौ, एक बचा दस, तीन त्रिकाई नौ, एक बचा तीन पाँच पंद्रह, ये भी नहीं कट रहा, यानी कि पूरी तरह नहीं कट रहा है, तो ऑप्शन नंबर एक गलत, दो गलत, दो गलत हो चुके। तीसरे में जाओ one zero zero two zero बटे में एक सौ अस्सी, जीरो से जीरो काटो, ठीक है, दो से काट दो तो दो पंचे दस, दो एक कम दो, पाँच सौ एक बटे दो नाम अठारह नौ, ठीक है, तो पाँच सौ एक बटे नौ ये भी नहीं कटेगा। तो एग्जाम में अगर आपके तीन ऑप्शन आपने एलिमिनेट कर दिए हैं, नन ऑफ these option नहीं है, तो आपको सीधे से चौथा ऑप्शन क्या करना है, टिक कर देना है। लेकिन यहाँ पर हम चेक करेंगे वन जीरो जीरो एट जीरो को चेक करना है, क्या वो इन तीनों संख्याओं के एलसीएम से पूरी तरह से डिविजिबल है। देख लो जीरो से कटा जीरो, अब इसको काटो अठारह से, तो अठारह पंचे अठारह का भाग लगाओ सौ से ज़्यादा, अठारह पंचे नब्बे बचा दस, अठारह छक्का एक सौ आठ, यानी कि ये छप्पन बार में पूरा कट गया। तो ये जो पांच अंकों की संख्या है इन तीनों के एलसीएम से पूरी तरह डिवाइड हो जाती है। इसका मतलब कि इन तीनों संख्याओं से अलग-अलग भी ये संख्या डिविजिबल हो जाएगी, ठीक है। तो इस लॉजिक के साथ अब इस तरह के जितने भी क्वेश्चन आए आप सभी से बन जाने चाहिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर दो में चलते हैं।
बचा रहा होगा तो इसमें क्लियर हो जाएगा। उसमें पाँच अंकों की संख्या थी, इसमें चार अंकों की संख्या है और संख्या बदल दी है, ठीक है, सिंपल, और कुछ चेंज नहीं किया है। तो देखो चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या ज्ञात करें जो पंद्रह, पच्चीस, चालीस और पचहत्तर से विभाजित हो जाए। तो वही सेम लॉजिक, इन संख्याओं का एलसीएम ले लो, तो जो एलसीएम आएगा अगर उससे चार अंकों की संख्या डिवाइड हो जाएगी तो अलग अलग इन संख्याओं से भी डिवाइड हो जाएगी और वही ज्ञात करनी है, ठीक है। तो अपन क्या करते हैं, सबसे पहले एलसीएम निकालते हैं किसका, पंद्रह, पच्चीस, चालीस और पचहत्तर का, ठीक है। तो अभी इसके भी मतलब ये ज़्यादा बड़ी संख्या नहीं है, इनके इनके भी अपन फैक्टर कर सकते हैं, प्राइम फैक्टर, तो इसकी ज़रूरत नहीं है अभी, ठीक है। जैसे पंद्रह है तो तीन गुणे में पाँच लिख दूंगा इसको, पच्चीस है तो पाँच गुणे पाँच लिख दूंगा, और चालीस है तो चालीस को क्या लिख सकते हैं, दो गुणे दो गुणे दो तो आठ हो गया, इंटू पाँच लिख सकते हैं। इसी तरह पचहत्तर को क्या लिख सकता हूँ मैं, तीन गुणे पाँच, पाँच तीन पंद्रह पना पचहत्तर, ठीक है, पचम पच्चीस तीन पचहत्तर, ठीक है। तो इस तरह से हमारा क्या हो गया, ये हो गए पंद्रह के फैक्टर, ये हैं पाँच पच्चीस के, ये चालीस के और ये पचहत्तर के। अब इसमें कॉमन निकाल लो, जो कॉमन कॉमन हो उनको लिख के और मल्टीप्लाई कर लो तो एलसीएम आ जाएगा। तो देखो सभी में पाँच है, ये पाँच, कलर चेंज कर लेता हूँ, ये पाँच और ये पाँच, नीचे भी है, ठीक है, सब तीनों से चारों से लेना है। तो एक हमारा क्या आ गया, कहाँ पे लिखें इसको, यहाँ पे एक हमने लिख लिया क्या, पाँच, ठीक है, मल्टीप्लाई। अब देखो क्या कॉमन है, तो <clears throat> यहाँ पर एक तीन ये है और एक तीन ये है, तो इससे एक तीन ले लो, हो गया। फिर अब देखो यहाँ पर देखो एक पाँच ये है, एक पाँच ये है, तो एक पाँच ले लो, फिर बचा एक पाँच ये, तो इसको ले लो, ठीक है। फिर यहाँ पर क्या बचा, दो दूनी चार दूनी आठ, इसके कहीं पे पेयर नहीं है तो सीधे सीधे आठ का मल्टीप्लाई कर लो, ठीक है। अब इनका जो मल्टीप्लाई आएगा वही आ जाएगा क्या, एलसीएम। पाँच तीन पंद्रह पंद्रह, सॉरी थोड़ा वीडियो पॉज हो गई थी, है ना, तो जल्दी से कर लेते हैं। कहाँ तक पहुँच गए थे हम, हाँ ओहो इसके तो फैक्टर ही मिट गए, ठीक है। तो एक बार और कर लेते हैं, ये जो अब मैं इसको मिटा ही देता हूँ थोड़ा सा। हाँ देखो पाँच पाँच और ये पाँच, तो क्या आ गया, एक पाँच आ गया, एक ये है पाँच, एक ये है पाँच, इन दोनों से एक पाँच आ गया, पाँच की कहानी ख़त्म हो गई। अब देखो ये तीन अकेला है और कहीं और एक तीन ये है, तो इससे एक तीन आ जाएगा, ठीक है। अब ये दो ती, तीन, दो गुणे दो गुणे दो है और किसी में नहीं है, तो सीधे सीधे पूरा पूरा आठ ले लो, तो ये आ गया आठ, ठीक है। यानी कि सब इसका एलसीएम कितना हो गया, आठ तीन चौबीस और चौबीस गुणे पच्चीस।
तो चौबीस गुणे पच्चीस इसका एलसीएम हो जाएगा। पच्चीस चौको सौ की जीरो हासिल की एक, ये दस, और पच्चीस दूनी पचास दस साठ, यानी कि इसका एलसीएम कितना आ जाएगा छः सौ। ठीक है, एलसीएम कितना आ गया छः सौ। चलो अब इसको आराम से लिख लेते हैं, कितना fifteen, twenty five, forty, seventy five, LCM कितना आ गया छः सौ। ठीक है, छः सौ एलसीएम। तो अपन क्या सीखे हैं कि चार अंकों की जो संख्या होगी, इनमें से कोई सी भी संख्या होगी, वो अगर इस एलसीएम से पूर्णतः डिवाइड हो जाए, इस एलसीएम से पूर्णतः डिवाइड हो जाए, तो इन संख्याओं से अलग अलग डिवाइड हो जाएगी और वही अपन को निकालना है। तो सिंपल से ऑप्शन नंबर ए को पकड़ो, नौ हज़ार बटे में छः सौ करो, ये जीरो से ये जीरो, इससे ये, और पंद्रह छक्का नब्बे। तो पहली संख्या ही है जो कि एलसीएम से पूरी तरह से कट जाती है नौ हज़ार, तो इन सबसे अलग अलग भी कट जाएगी। तो option number A will be right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थ्री, वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात करें जिसे चौबीस संतानवे में जोड़ने पर योगफल फाइव सिक्स फोर और थ्री से पूर्ण रूप से विभाजित हो जाए। तो वो पाँच छः चार और तीन से पूर्ण रूप पूर्ण रूप से विभाजित कब होगा? जब इनका एलसीएम एलसीएम जब वो संख्या इनके एलसीएम से विभाजित हो जाएगी तो वो इनसे भी विभाजित हो जाएगा, यही तो सीखे हैं, ठीक है। तो अब टाइम नहीं लगाएंगे, अब जल्दी जल्दी करेंगे, ठीक है। देखो पाँच छः चार तीन, इनका एलसीएम निकालना है, ठीक है, निकालो। पाँच के फैक्टर नहीं होंगे, प्राइम फैक्टर ऑलरेडी है, इसका हो जाएगा थ्री इंटू टू, इसका हो जाएगा टू इंटू टू और इसका हो जाएगा थ्री, ठीक है। प्रैक्टिस करोगे तो ये तो नॉर्मली है, इतने अंक तो आप टाइम एंड वर्क किए होगे तो इससे बड़े बड़े अंकों के डायरेक्ट एलसीएम लिखने पड़ते हो वहाँ, है ना। फिर भी इस तरह से कर लो ताकि प्रैक्टिस में आ जाए। तो देखो इस दो का एक बन गया पेयर तो दो लिख लिए, इस तीन का बन गया तो एक तीन लिख दिए, फिर अब यहाँ पे एक दो बचा तो दो लिख दो, एक पाँच बचा तो पाँच लिख दो, दो तीन छः, छः दूनी बारह, पंचे साठ, इसका एलसीएम कितना हो जाएगा साठ, ठीक है। मतलब कि जो पाँच छः चार तीन है इसका एलसीएम आ गया साठ। अब क्वेश्चन में ये बोला है कि वह कौन सी संख्या जोड़ दें हम कि चौबीस संतानवे इन सब से डिवाइड हो जाए, तो इन सब से डिवाइड हो जाए यानी कि इसके एलसीएम से डिवाइड हो जाए, एलसीएम से डिवाइड हो जाएगी तो इन सबसे डिवाइड ऑलरेडी हो जाएगी, तो जो जोड़ना है वो निकालना है, ठीक है। तो अपन साठ से इसको डिवाइड करते हैं, जो कम पड़ेगा वही तो जोड़ना पड़ेगा, है ना। तो डिवाइड कर दो चौबीस संतानवे को, भाई जो कम पड़ेगा वही जोड़ना, वही बताना कि क्या जोड़ना पड़ेगा, तो डिवाइड तो करो पहले चौबीस संतानवे बटे साठ, पहले तो यही पता नहीं है कि अभी कम पड़ भी रहा कि नहीं, है ना।
तो साठ से छः दो सौ उनचास बार ना चार बार चला जाएगा, चार छः चौबीस यानी कि दो सौ चालीस, उतारी की नौ, ठीक है, उतारी की नौ, नहीं घटाने पे नौ, उतारी की सात, संतानवे बचा। तो जो शेषफल बचता है, पूर्ण कटने का मतलब क्या होता है कि शेषफल नहीं बचना चाहिए। अब देखो साठ में अगर इस साठ का इसमें भाग देंगे अपन, ठीक है, साठ का इसमें भाग देंगे तो कितने बार चला जाएगा, एक बार, अभी एक बार चला जाएगा तो यहाँ पे साठ लिख दो, सात की सात और नौ में से छः जाएंगे तो कितना बचेगा, तीन, नौ में से छः जाएंगे बच, जाएंगी तो बचेगा तीन, यानी कि सैंतीस शेषफल बच रहा है। और अब अपन को पूछा है कि शेषफल ना बचे तो शेषफल कब नहीं बचेगा, जब यहाँ पर सैंतीस की जगह क्या आ जाए, साठ, साठ आ जाए। अगर सैंतीस की जगह पे साठ आ जाएगा तो शेषफल कुछ भी नहीं बचेगा। अगर यहाँ पर सैंतीस की जगह साठ लाना है तो कितना जोड़ दें कि साठ आ जाए, बस ये निकालना था। इसमें कितना जोड़ दें कि साठ आ जाए, यानी कि पूर्ण रूप से डिवाइड हो जाए। तो इसमें जोड़ दो आप तेईस, कितना जोड़ दो तेईस, तो ये हो जाएगा सिक्सटी, और साठ एक साठ एक कम साठ हो जाएगा, यहाँ पर साठ आएगा, फिर यहाँ साठ तो पूरा कट जाएगा। इस तरह से जो हमारा राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा, ट्वेंटी थ्री। ये पूछा पूछा है कि इसमें क्या जोड़ना पड़ा, तो थर्टी सेवन आया था, ये साठ से तो कट नहीं रहा था, इसमें हमने प्लस कर दिया तेईस, यानी कि ये अब हो गया साठ, तो साठ साठ एकम साठ, यानी कि पूर्णतः डिवाइड हो गया। तो option number C will be right answer. समझ में आया होगा। अब यहाँ पर क्वेश्चन को देखना, विद्यार्थियों की वह अधिकतम संख्या ज्ञात करें जिसमें चार सौ उनसठ आम और सात सौ पंद्रह संतरों को समान रूप से वितरित किया जा सके। तो अधिकतम संख्या पूछ ले तो हाईजेस्ट, यानी कि हाईजेस्ट कॉमन फैक्टर पूछ रहा है। जो हाईजेस्ट कॉमन फैक्टर होता है ना, उसमें इस तरह से क्वेश्चन आते हैं। मान लो एक लकड़ी ऐसे दे दी इतनी और एक इतनी दे दी, अब वो ये बोलेगा इसको बांटो, इसको क्या करो बांटो, लेकिन लकड़ी के बराबर पार्टीशन आने चाहिए। लकड़ी के कितने पार्टीशन इन लोगों में बांटना है, इन विद्यार्थियों, पता नहीं कितने बांट, कितने विद्यार्थी हैं ये नहीं पता, यही तो निकालना रहता है। अब इस लकड़ी को बांटना है, ठीक है। तो मैं क्या क्या बताऊंगा कि इसके एक काम करो, आप इतने पार्टीशन कर लो, ठीक है, इस तरह से, तो यहाँ पे भी उतने ही हो जाएंगे ये। तो अगर एक पार्टीशन एक बच्चे को मिल रहा होगा तो कितने हो गए, एक दो तीन चार पाँच छः सात, यानी कि बच्चों की संख्या कितनी हो जाएगी सात, जो कि इनका हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है।
इसके अलावा और कोई सा ऐसा फैक्टर नहीं हो सकता जिससे कि यहाँ पर शेष ना बचे कुछ भी। हमको बांटना पूरे आम होते हैं, चाहे 400, इसको समझ लो आप, मान लो ये 715 है और ये 429 है, बांटना पूरे हों, सबको बराबर बराबर मिले। तो जो अपन ने पढ़े हाईजेस्ट कॉमन फैक्टर, तो हाईजेस्ट इसका मतलब समझ लीजिए, हाईजेस्ट कॉमन और फैक्टर तो जानते हैं गुणक। तो जो हाईजेस्ट होता है ऐसा फैक्टर कि उससे बड़ा संभव ही ना हो, उससे भी उससे बड़ा संभव नहीं होना चाहिए, मतलब कि सबसे बड़ा हो और कॉमन हो, सभी में हो, मतलब इतना इसमें भी है, इसमें भी है, यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी, यहाँ पे भी। तो हाईजेस्ट हो यानी कि बड़े से बड़ा हो और कॉमन हो, सभी में कॉमन हो और बराबर बांट दे, ठीक है, बड़ा सभी में कॉमन और बराबर बांट दे, तो ये कहलाता है हाईजेस्ट कॉमन फैक्टर, यानी कि एच सी एफ, महत्तम समापवर्तक। समझ गए आप लोग, ठीक है। तो चार सौ उनतीस और सात सौ पंद्रह, सिंपल सा इसका क्या निकाल दें अपन, हाईजेस्ट कॉमन फैक्टर, तो वो संख्या आ जाएगी विद्यार्थियों की जिनमें ये बराबर संख्या में वितरित हो जाएंगे, ठीक है। तो चार सौ उनतीस और सात सौ पंद्रह, वहाँ क्वेश्चन ढक रहा है तो यहाँ पे लिख दूँ चार सौ उनतीस सात सौ पंद्रह, इसका निकालना है क्या, एल सी एम। चलो तो एल सी एम निकाल, एच सी एफ निकालना, हाईजेस्ट कॉमन फैक्टर यानी कि महत्तम। तो क्या बताया था मैंने, ट्रिक से करना है, इसका डिफरेंस निकालो इन दोनों का, कितना आएगा, पंद्रह में से नौ गई छः और ग्यारह में से तीन गई तो आठ और सात में से पाँच जाएंगी तो दो, दो सौ छियासी, ठीक है। ऊपर लिख लेते हैं चार सौ उनतीस सात सौ पंद्रह, इनका डिफरेंस है दो सौ छियासी, यही आया ना, पंद्रह में से नौ गई छः, ग्यारह में से तीन गई आठ, सात में से पाँच गई दो, दो सौ छियासी आया। तो क्या ये दो सौ छियासी से चार सौ उनतीस डिवाइड है? हमको डिफरेंस निकालने के बाद क्या देखना होता है कि इस डिफरेंस से ये संख्या और ये संख्या अगर डिविजिबल हो जाए, पूरी तरह से डिवाइड हो जाए तो ये सही है, यानी कि यही है कॉमन फैक्टर। अगर नहीं होती है तो हमको क्या करना पड़ेगा, फिर इस डिफरेंस के फैक्टर करने पड़ेंगे। डिफरेंस के फैक्टर करोगे फिर उसमें चेक करना कि क्या उससे ये दोनों संख्याएं कट रही हैं, अगर कट जाएं तो वही हो जाएगा आंसर, ठीक है। तो दो सौ छियासी इसमें लास्ट में छः, इसमें नौ है, तो ये तो पूरी तरह से कटेगा नहीं, ठीक है। तो इसके हम क्या कर लेते हैं फैक्टर, तो एक इसको वन फोर थ्री इंटू क्या कर सकते हैं, टू, टू थ्री जैसे टू फोर जाए टू वन जा टू, ठीक है। तो अब हाईजेस्ट से, छोटे से कभी भी नहीं ट्राई करना है, सबसे पहले क्या हाईजेस्ट यानी कि बड़े से, बड़े से ट्राई करो, क्या एक सौ तैंतालीस से चार सौ उनतीस कट जाएगा, तो बिल्कुल कट जाएगा। देखो मल्टीपल ऑफ थ्री है, है ना, मतलब कि एक सौ तैंतालीस से अगर चार सौ उनतीस को काटना हो तो तीन बार भाग चला जाएगा। एक सौ तैंतालीस से सात सौ पंद्रह को काटना है तो पाँच बार भाग चला जाएगा, ठीक है। तो यानी कि हमारा जो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर हो गया, एच सी एफ हो गया, वो हो गया वन फोर थ्री, एक सौ तैंतालीस। यही हमको निकालना था, यानी कि एक सौ तैंतालीस बच्चे होंगे जिनमें ये बराबर संख्या में संतरे बढ़ जाएंगे। तो एलसीएम आप समझ गए, एचसीएफ समझ गए। अब क्वेश्चन जल्दी जल्दी करेंगे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर पाँच है, ये एक अलग ही टाइप का क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसके लिए मैं ये क्वेश्चन क्या है, वह सबसे बड़ी संख्या ज्ञात करें जिसे एक सौ पंद्रह, एक सौ उनचास और एक सौ तिरासी से विभाजित करने पर शेष क्रमशः तीन, पाँच और सात आए, ठीक है। तो समझ लेना इसको, अपन को वो संख्या निकाल ज्ञात करनी है जो इनमें से डिवाइड करो, इनसे डिवाइड करो तो ये शेषफल देती हूँ, ठीक है। तो एक एग्जाम्पल लेके मैं दिखा देखता हूँ, ठीक है। हमने क्या किया, ले लिया तेईस, इसको डिवाइड डिवाइड करो किससे, चार से। तेईस को डिवाइड करो चार से। मैंने ये बोला है कि हमने कोई संख्या ली है तेईस, उसको अगर चार से डिवाइड करता हूँ तो शेषफल आता है तीन, क्योंकि चार पंचे बीस, पाँच बार जाएगा, बचेगा तीन, तो तीन क्या बचेगा, शेषफल बचेगा, ठीक है। ये संख्या है, अगर क्वेश्चन के हिसाब से देखा जाए तो ये हमारी संख्या जो हमको ज्ञात, ये वो संख्या जो हमको दी है, तेईस ना दे के एक सौ पंद्रह, एक सौ उनचास, एक सौ तिरासी दी है, तो उससे मतलब नहीं है। हमको क्या है, संख्या ये वाली दी है, हमको निकालना है ये वाली संख्या, ठीक है, किससे डिवाइड करें, और शेषफल भी दिया है, ठीक है। तो यहाँ पे क्वालिटी देखना है, इस तेईस में से यानी कि जो संख्या दी है, अगर मैं इसके किसको शेषफल को घटा दूं, दी हुई संख्या से, ये दी हुई संख्या है ना, इसके शेषफल को घटा दूं तो कितना आ जाएगा, तेईस में तीन घटाओ बीस, और फिर जो संख्या ज्ञात करनी है, जो संख्या ज्ञात करनी है, यानी कि ये संख्या ज्ञात करनी है, यहाँ तो पता है अपन को चार है, तो जो संख्या ज्ञात करनी है उससे ये पूरी तरह से डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। मतलब जो संख्या हमको ज्ञात करनी है उससे इनमें से अगर इनके शेषफल को घटा दें तो जो संख्या आएगी वो पूरी तरह से डिविजिबल हो जाएगी। एक बार और समझ समझा देता हूँ अगर नहीं आया होगा तो। सिंपली मैंने क्या किया, तेईस ले लिया, तेईस में इस संख्या का भाग लगाया, ठीक है, चार का भाग लगाया, कितना आ जाएगा, तीन आएगा शेषफल। ये बोल रहे हैं हम कि अपने क्वेश्चन में ये संख्या दी है, निकालना क्या है हमको, निकालना है नीचे वाली संख्या की किससे डिवाइड कर दें, ये दिया है और शेषफल भी दिया है, दो चीज़ दी है, निकालना है ये वाली संख्या। तो आप यहाँ पे एक क्वालिटी दिख रही होगी, अगर इस दी हुई संख्या से शेषफल को घटा दो तो फिर जो संख्या निकालनी है उससे ये संख्या डिवाइड हो जाएगी पूरी पूरी, ठीक है। इस क्वालिटी से कर लेते हैं। चलो तो दिया है 115, लिख लेता हूँ मैं यहाँ पे गिवन संख्या है 115, एक सौ उनचास और एक सौ तिरासी, ठीक है। अब इनमें से इनके शेषफल घटा दो, इसमें से घटाओ माइनस तीन, इसमें घटाओ माइनस पाँच, इसमें घटाओ माइनस सात, देखो क्या आ जाएगा। एक सौ पंद्रह से तीन घटाओ एक सौ बारह, एक सौ उनचास में पाँच एक सौ चौवालीस, एक सौ तिरासी में सात, तो तेरह में सात गई सात छः तेरह, आठ में गई सात, एक सौ छिहत्तर, ठीक है। यानी जो हमारी संख्याएं आ गई हैं ये आ गई एक सौ बारह, एक सौ चौवालीस, एक सौ छिहत्तर। तो अब ये संख्याएं आ गई। अब इन संख्याओं में अपन को एक ऐसी संख्या ज्ञात करनी है, ऐसी संख्या ज्ञात करनी है जिससे ये संख्या भी डिवाइड हो, ये संख्या भी डिवाइड हो, ये संख्या भी डिवाइड हो, ठीक है। तो अपन को सिंपल से समझ में आ गया क्या निकालना है हमको, इसका हाईएस्ट कॉमन फैक्टर निकालना है। हाईएस्ट कॉमन फैक्टर यानी कि एच सी एफ निकालना है। एच सी एफ जो होता है वो बड़े से बड़ा नंबर होता है जिससे ये तीनों नंबर डिवाइड हो जाएं, वही ना एच सी एफ होता है। मैंने क्या बताया है एलसीएम में, मैंने बताया था एलसीएम ऐसी संख्या, यहाँ पे लिख लो एलसीएम, ठीक है, थोड़ी देर के लिए यहाँ पे एलसीएम लिख दो। एलसीएम वो संख्या है जो, जो दी हुई संख्याओं से, मतलब जिन संख्याओं का ये एलसीएम है उनसे कट जाएगा, मतलब ये जो एलसीएम है वो इन संख्याओं से कट जाता है पूरी तरह से, इन संख्याओं से बड़ी संख्या होगी ये, मगर एक मतलब 112 से भाग लगाओगे एलसीएम में तो ये पूरी तरह कट जाएगा, 144 से लगाओगे तो ये भी कट जाएगा, 176 से लगाओगे तो ये भी पूरी तरह से कट जाएगा। एग्जाम्पल मैं पहले ही बता चुका हूँ, यहाँ सिर्फ अंतर समझाने की कोशिश की जा रही है। और जो एच सी एफ होता है, एच सी एफ एलसीएम वो संख्या जिससे, जिसको संख्याएं डिवाइड कर रही हैं, एच सी एफ वो संख्या है जो इन संख्याओं को डिवाइड करेगी, मतलब इन संख्याओं से एक छोटी संख्या ऐसी होगी है ना जो कि इन तीनों को डिवाइड कर देगी। अब समझ गए। और इस क्वेश्चन में हमको वही तो निकालना है कि हम इसमें किससे भाग दे दें जिससे ये तीनों कट जाएं, है ना, क्योंकि पूरी पूरी कट जाएंगी, हमने शेषफल घटा दिया है तो अब पूरी पूरी कट जाएंगी उस नंबर से। चलो तो अपना, अपनी ट्रिक से निकालेंगे, ठीक है। सबसे पहले इन दोनों का क्या निकाल लो, डिफरेंस। तो यहाँ पर थोड़ी जगह नहीं है, चलो हो जाएगा, है ना। इन दोनों का डिफरेंस निकालो, चार में दो गई दो, चार में से एक गई तीन, तो कितना गया डिफरेंस, बत्तीस। अब बत्तीस से क्या एक सौ बारह कट जाता है, चेक करो, एक सौ बारह बटे बत्तीस करो, ठीक है। तो चार से काट दो, चार दूनी आठ, हाँ चार से कट, कट रहा है अभी, चार दूनी आठ, तीन बजे चार अट्ठे बत्तीस और चार अट्ठे बत्तीस, आठ से अट्ठाईस तो नहीं कटेगा, ठीक है। यानी कि बत्तीस हमारा हाईएस्ट कॉमन फैक्टर नहीं हो सकता है। अब जब इनका डिफरेंस हाईएस्ट कॉमन फैक्टर नहीं हुआ तो क्या कर, क्या मैंने बताया था कि इनके डिफरेंस के भी फैक्टर कर दो और हाईएस्ट करना। तो मैं करता हूँ सोलह इंटू टू, तो लेना किसको है, छोटे वाले को कि बड़े वाले को?
तो आपका आंसर होगा बड़े वाले को, क्योंकि हाईजेस्ट लेना, हाईजेस्ट। तो सोलह से चेक करो, सोलह सत्ते एक सौ बारह, सोलह नहीं है एक सौ चौवालीस, और सोलह एक कम सोलह बचा सोलह, तो सोलह एक कम सोलह, यानी कि ये सोलह वो नंबर है जिससे तीनों संख्याएं कट जाएंगी। सोलह वो नंबर है जिससे इन संख्याओं को भाग देने पर शेषफल तीन, पाँच और सात आएगा, क्योंकि इन संख्याओं में से इन शेषफल को घटाने से सोलह से संख्याएं पूरी तरह से कट गई थी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, option number B will be right answer. चलिए छठवां क्वेश्चन है, वह बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात करें जिसको तीन हज़ार से घटाने पर सात, ग्यारह और तेरह से पूर्ण रूप से विभाजित हो जाए। तो जैसे ये क्वेश्चन अब आपके सामने आता है कि सात, ग्यारह और तेरह से पूर्णतः विभाजित करना है उसको, तो एलसीएम में पहुंच जाते होगे, है ना, क्योंकि अब कर चुके हैं क्वेश्चन। तो सात, ग्यारह और तेरह का सबसे पहले क्या निकाल लेना चाहिए, एलसीएम, फिर उसके बाद जो होगा देखा जाएगा। तो सात, ये अब ये अभाज्य संख्या है पूरी, है ना, प्राइम नंबर्स हैं, तो सिंपल सा इसका क्या कर लें, मल्टीपल कर लें। तो ग्यारह सत्ते सतहत्तर लिखता हूँ सीधे, सतहत्तर गुणे तेरह, तेरह सत्ते इक्यानवे नौ, तेरह सत्ते इक्यानवे नौ सौ, यानी कि one zero zero one. LCM क्या आ गया, वन जीरो जीरो वन आ गया, ठीक है, one zero zero one LCM आ गया। अब ये बोला कि वह बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात करें जिसको तीन हज़ार में से घटाने पर, मतलब तीन हज़ार में से घटा दें तो इनसे पूर्णतः विभाजित हो जाए, ठीक है। तो देखो जो तीन हज़ार है ना, तीन हज़ार को तीन हज़ार में से उस संख्या को घटा देंगे तो अगर वो एक हज़ार एक यानी कि इन संख्याओं के एलसीएम से अगर डिवाइड हो जाए तो इनसे भी डिवाइड हो जाएगी, सिंपल से इसी लॉजिक से करना है। तो तीन हज़ार में क्या घटाना है वो अब अपन कैसे डिसाइड करते हैं, जो शेषफल बचेगा उसी को घटा देंगे, ठीक है। तो क्या करें, तीन हज़ार में डिवाइड कर दो किसका, एक हज़ार एक का, क्योंकि जो संख्या एक हज़ार एक से कट जाएगी वो इन तीनों से भी पूर्ण विभाजित हो जाएगी, ठीक है, ये कॉन्सेप्ट है। और घटाने को पूछा है तो एक हज़ार एक से इसको काटेंगे, जो शेषफल में बचेगा बस वही तो घटा देना है, वही आंसर हो जाना है। तो कितने बार भाग जाएगा, तीन बार जाएगा क्या, तीन एकम तीन नहीं, दो बार, तो दो हज़ार दो आ गया यहाँ पर, दो जीरो जीरो दो। अब इसको माइनस करो, दस में दो गई आठ, दस में एक गई नौ, और दस में से एक गई नौ, और तीन में से तीन गई कुछ नहीं, तो नौ नौ आठ, ठीक है। इसमें पूछा है कि क्या घटा दें हम कि वो इन तीनों से डिवाइड हो जाए, तो नौ सौ अंठानवे घटा दीजिए, तो नौ सौ अंठानवे घटा दें अपन तो ये पूरी तरह से डिवाइड हो जाएगी। कौन, अगर तीन हज़ार में से नौ सौ अंठानवे घटा दो तो कितना आ जाएगा, दो हज़ार दो, दो हज़ार दो, जो कि सिंपली इसका मल्टीपल ऑफ, सॉरी मिट गया सब, यहाँ क्या था दो हज़ार दो आ जाएगा, और एक हज़ार एक हमारा एलसीएम है, इससे जस्ट मल्टीपल ऑफ टू है, तो जो हमारे सात ग्यारह तेरह नंबर हैं इनसे इनसे भी ये क्या हो जाएगा डिवाइड, क्योंकि इनके एलसीएम यानी कि एक हज़ार एक से ये डिविजिबल है तो इन संख्याओं से भी डिविजिबल हो जाएगी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा नाइन नाइन एट, नौ सौ अंठानवे, जो कि यहाँ पर ऑप्शन में नहीं दिया है। तो आप इसका आंसर कैसे क्या लिखेंगे, क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर है, लिख देता हूँ ताकि पीडीएफ में आपको दिक्कत ना जाए। आंसर है इसका नाइन नाइन एट घटाने पर तीन हज़ार में नाइन नाइन एट घटा दोगे तो संख्या सात ग्यारह तेरह से पूर्ण रूप से विभाजित हो जाएगी। ठीक है, पहले आप आप थोड़ा सा रूल पढ़ लेते हैं, थोड़ा सा तीन सूत्र हैं जिनको आपको समझना है, याद नहीं करना है, क्या करना है, समझना है। ठीक है, इसी से क्वेश्चन बनते हैं एग्जाम में ज़्यादातर। जो पहला पहला सूत्र लिखा है ना, इससे पहला सूत्र क्या है, LCM, LCM into HCF, यानी कि लघुत्तम समापवर्तक और महत्तम समापवर्तक का गुणनफल संख्याओं के गुणनफल के बराबर होता है। पहली संख्या को ए मान लो और दूसरी को बी मान लें, तो संख्याओं का गुणनफल बराबर होता है लघुत्तम समापवर्तक के गुणनफल और महत्तम समापवर्तक दोनों के गुणनफल के बराबर होता है संख्याओं का गुणनफल। ठीक है, तो सूत्र कैसे याद रखोगे, एलसीएम इंटू एचसीएफ बराबर पहली संख्या इंटू दूसरी संख्या। ठीक है, तो पहली संख्या इंटू दूसरी संख्या बराबर लघुत्तम समापवर्तक इंटू महत्तम समापवर्तक, एलसीएम इंटू एचसीएफ बराबर प्रथम संख्या इंटू द्वितीय संख्या, याद हो जाएगा। अब ये लिखा हुआ है भिन्नों के लिए, भिन्नों का एलसीएम और भिन्नों का एचसीएफ, ये भिन्नों के लिए, ठीक है, किसके लिए, भिन्नों के लिए है ये। तो मैं लॉजिक से समझा देता हूँ ताकि ये सब पढ़ना ना पड़े। एक बार पढ़ लो, एलसीएम अंशों का लघुत्तम और हरों का महत्तम, एचसीएफ अंशों का महत्तम हरों का लघुत्तम, इस तरह से लिखा है। तो सबसे पहले तो यही है कि भिन्न क्या होती है, है ना। चलो भिन्न समझ लेते हैं, टॉपिक नहीं है आज का, लेकिन फिर भी जिसको p बटे q के फॉर्म में लिखा जा सके, रेशनल नंबर, भिन्न मतलब rational number, p by q के फॉर्म में लिखा जा सके, q is not equal to zero हो तो वो कहलाती है भिन्न। ठीक है, अब अगर इनका हमको निकालना है एलसीएम, ठीक है, तो इसमें देखो भिन्न में क्या है, एक है नॉमिनेटर एक है डिनोमिनेटर, अंश और हर। तो जो एलसीएम निकालना, जो निकालना है भिन्न का क्या निकालना है, जो भी निकालना हो, चाहे एलसीएम हो या एलसीएम, अगर एलसीएम निकालना है तो अंश यानी कि ऊपर वाले का, नॉमिनेटर का क्या निकालोगे, एलसीएम, अंशों का क्या निकालोगे, एलसीएम, और हरों का क्या निकाल दोगे, उल्टा एचसीएफ।
मतलब एलसीएम पूछा है, अगर किसी भिन्नों का एलसीएम पूछा है, भिन्नों का एलसीएम, तो अंशों का एलसीएम निकाल देना, हरों का एचसीएफ निकाल देना। जो पूछा है उस उसके अंश का वही, यानी कि एलसीएम पूछा तो अंश का एलसीएम, ठीक है। अब दोनों को लिख देता हूँ तो एक साथ ज़्यादा समझ में आएगा। अगर हमको क्या निकालना है, भिन्नों का H C F H C F निकालना है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर निकालना है, तो इस बार एचसीएफ निकालना है ना, तो अंश का क्या निकालेंगे, एचसीएफ। जो ज्ञात करना है अंश का वही निकाल दो, एचसीएफ। एचसीएफ निकालना तो अंश, अंश का एचसीएफ, और हर का क्या हो जाएगा, एलसीएम, जस्ट उल्टा। अब लगता है कभी नहीं भूलेगा, ठीक है। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, तीन इसको समझ लेना, ऊपर वाले को तो बिल्कुल कंठस्थ कर लेना, लघुत्तम समापवर्तक गुणे महत्तम समापवर्तक। इंग्लिश वाले एलसीएम इंटू एचसीएफ बराबर first number into second number. Hindi वाले लघुत्तम समापवर्तक इंटू महत्तम समापवर्तक बराबर प्रथम संख्या गुणे द्वितीय संख्या। लिए थोड़ा पानी पी लेते हैं। दो संख्याओं का लघुत्तम समापवर्तक 630 और उनका महत्तम समापवर्तक 9 है। क्या क्या गिवन है, एलसीएम, एलसीएम गिवन है हमको 630, ठीक है। महत्तम समापवर्तक मासा एचसीएफ क्या दिया है, 9। यदि दोनों संख्याओं का योग एक सौ तिरपन है तो उनका अंतर कितना होगा ये बताना है, ठीक है। तो एलसीएम कितना है 630, एचसीएफ कितना है 9, और दोनों संख्याओं का योग, यानी कि मैं संख्याओं को ए और बी मानता हूँ, पहली संख्या संख्या ए, दूसरी संख्या बी, ठीक है। इन दोनों का योग दिया है ए प्लस बी बराबर दिया है कितना, एक सौ तिरपन, ठीक है। तो हमारा फॉर्मूला क्या था जो अभी हम पढ़ के आए हैं, LCM इंटू एचसीएफ बराबर पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या, ये था, ठीक है। सिंपली ये फॉर्मूला था, तो मैं इसको मिटा देता हूँ, आप नोट कर लेना, ठीक है। चलो, तो फॉर्मूला है हमारा एलसीएम यानी कि 630, एचसीएफ यानी कि 9 बराबर होता है ए इंटू बी के, ए इंटू बी के, और दिया क्या है ए प्लस बी यानी कि दोनों संख्याओं का योग ए प्लस बी बराबर एक सौ तिरपन। हमको निकालना है ए माइनस बी की वैल्यू, क्या निकालना है ए माइनस बी, उनका अंतर निकालो संख्याओं का, तो ए माइनस बी निकाल दो, ए माइनस बी निकालना है तो इन दोनों का कर दो स्क्वायर, ए माइनस बी का कर दो होल स्क्वायर, ठीक है। ए माइनस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, ए प्लस बी का स्क्वायर और माइनस फोर ए बी, ठीक है, four A B, four A B क्यों, क्यों यहाँ पे प्लस टू ए बी आएगा और plus two A B minus four A B minus two A B आएगा, तो क्या होता है A A square plus B square minus two A B, तो बराबर हो गया दोनों साइड, ठीक है। तो अब इस पे मान पुट कर दो, मान रख दो, ठीक है, चलो रख देते हैं।
ए ए माइनस बी का मान निकालना है हमको, तो अपन ए प्लस बी का होल स्क्वायर कर लेंगे, यानी कि एक सौ तिरपन का ए प्लस बी का मान कितना है एक सौ तिरपन, तो इसका स्क्वायर निकाल दो, minus four into A B का मान कितना है, ये ए बी है ना, ये ए इंटू बी ही तो है, इसका मान दिया है नौ नाइन जीरो जीरो, गुणा करके लिखते हैं, नौ शून्य शून्य नौ तीन छत्तीस, नौ तीन सत्ताईस की सात हासिल की दो, नौ छक्का चौवन छप्पन फिफ्टी सिक्स, तो छप्पन सत्तर इंटू फोर, यहाँ पे माइनस है, ठीक है, एक सौ तिरपन का वर्ग करो और चार गुणे छप्पन पाँच हज़ार छः सौ सत्तर इसमें से घटा दो, जो आएगा वही <clears throat> वो ए माइनस बी के होल स्क्वायर की वैल्यू होगी, ठीक है। तो इतना मैं अब रफ कर देता हूँ, ठीक है, क्योंकि जगह नहीं है अपने पास, इतना रफ कर देते हैं। यहाँ तक समझ में आ गया। ये ए इंटू बी कैसे आया, सूत्र से, लघु ये है LCM, LCM into HCF ये है बराबर पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या ए बी, और उसमें दिया है कि दोनों संख्याओं का योग ए प्लस बी बराबर एक सौ तिरपन है, हमको अंतर निकालना था तो ए माइनस बी का ए माइनस बी निकालना है, तो हमने इसका वर्ग कर दिए, जो कि सर्वसमिका है, बराबर होती है ए प्लस बी के whole square minus four A B के। फिर ए प्लस बी का मान कितना दिया है हमको एक सौ तिरपन, तो इसका वर्ग और धन ऋण है तो ऋण लगा दो, चार की जगह चार, ए बी का मान कितना है छः सौ तीस गुणे नौ, तो ये कर दिए, ठीक है। इस तरह से अब जो हमारा ए माइनस बी का होल स्क्वायर है वो आ जाएगा कितना, एक सौ तिरपन का स्क्वायर कर दोगे और माइनस कर दोगे कितना, जो एक सौ तिरपन का स्क्वायर निकालना था, ठीक है। तो अब डायरेक्ट मैं तिरपन एक सौ तिरपन का स्क्वायर लिखता हूँ, कितना आ जाएगा तेईस हज़ार चार सौ नौ, ठीक है, तेईस हज़ार चार सौ नौ, आप रफ में चेक कर लेना। और यहाँ पे कितना आया था, माइनस में आया था चार गुणे ये छः सौ तीस गुणे नौ किए थे तो कितना आ गया था, वो आ गया था छप्पन सत्तर, छप्पन सत्तर। तो अब इसका मैं मल्टीप्लाई करके डायरेक्ट लिख देता हूँ, छप्पन सत्तर गुणे चार कर दो तो कितना आ जाएगा बाईस हज़ार छः सौ अस्सी, बाईस हज़ार छः सौ अस्सी आ जाएगा, ठीक है, बाईस हज़ार छः सौ अस्सी। इन दोनों को घटा दो तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर बराबर कितना आ जाएगा, नौ की नौ, दस में आठ गई दो, चार में से चार में से कितना, चौदह में से सात गई तो सात, सात सौ उनतीस आ जाएगा। हमको निकालना है ए माइनस बी, ठीक है। तो इस स्क्वायर को यहाँ से हटाओगे, यहाँ से स्क्वायर को हटाओगे तो यहाँ पे क्या लग जाएगा, रूट ये, तो सात सौ उनतीस किसका वर्गमूल है, ट्वेंटी सेवन का, यानी कि अंतर क्या आ जाएगा twenty seven. Option C will be right answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो सहअभाज्य संख्याओं का गुणनफल 117 है तो उनका लघुत्तम समापवर्तक क्या होगा? तो अपन सूत्र पढ़ चुके हैं, एलसीएम इंटू एचसीएफ बराबर पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या, ठीक है। तो इसमें लिखा दो सह अभाज्य संख्याओं का गुणनफल, यानी कि एक गुणे बी का मान दिया है अपन को 117, हमको निकालना है लघुत्तम समापवर्तक निकालना है, ठीक है। तो देखो सबसे पहला डायलॉग लिखा है वो दो सह अभाज्य संख्याएं, सह अभाज्य अभाज्य संख्याएं होती हैं किस तरह की, जैसे ये तीन और पाँच है, इनका एल इनका अगर एच सी एफ निकालूं तो इनका एच सी एफ क्या आएगा, इन दोनों का डिफरेंस कितना आता है दो, दो से दोनों नहीं कटती हैं तो इस दो को दो को बांटना पड़ेगा किसमें, दो इंटू वन में बढ़ जाएंगी, तो एच सी एफ क्या आ जाएगा वन। और वैसे भी आपने रूल पढ़ा होगा कि जो अभाज्य संख्याएं होती हैं उनका H C F highest common factor यानी कि महत्तम समापवर्तक ऑलवेज वन होता है। तो इसका इसका एच सी एफ कितना हो जाएगा एक, और एलसीएम हमको निकालना है तो एलसीएम गुणे एक कितना हो जाएगा एलसीएम, और बराबर में क्या है एक सौ सत्रह, तो एलसीएम कितना हो गया एक सौ सत्रह। Option number B will be right answer. तो ये कॉन्सेप्ट के लिए था, ठीक है, टेंथ लेवल के एग्जाम में आ सकता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन समझ लेते हैं। वह सबसे छोटी संख्या क्या है जिसमें पाँच जोड़ने पर वह आठ ग्यारह चौबीस से पूर्ण रूप से विभाजित हो जाए। तो इस बार हमको संख्या नहीं दी है, है ना, ये बोल दिया कि पाँच जोड़ने पर। अभी एक क्वेश्चन किए थे जिसमें बोला था कि क्या जोड़ दें, तो इसमें ये जोड़ना दिया है, संख्या नहीं दी है, तो उसका जस्ट अपोजिट है ये, है ना। मैंने आपको बोला है अगर आपको दो तीन प्रकार के नंबर दिए हैं पूर्ण रूप से विभाजित का कॉन्सेप्ट आए तो सीधे एलसीएम में पहुंच जाना है, ठीक है। अब तो निकाल लिए होंगे कुछ लोग, आठ ग्यारह पढ़ते ही निकाल दिए होंगे इसका, आठ ग्यारह चौबीस, ठीक है। तो अब अपन इसको, ये भी छोटे नंबर्स हैं तो इसको डायरेक्ट कर लेते हैं, इस विधि से ना करके डायरेक्ट इसके फैक्टर, यानी कि ये दो गुणे दो गुणे दो हो जाएगा, ये ग्यारह का तो कुछ भी नहीं हो सकता, ग्यारह गुणे एक लिख सकते हो ज़्यादा है तो। ये होता है तीन गुणे दो, तीन दूनी छः और गुणे दो गुणे दो, आठ तीन चौबीस होता है ना, ठीक है। तो देखो पेयर कितने बन रहे हैं, यहाँ पे भी तीन ठो दो हैं, यहाँ पे भी तीन ठो दो हैं, तो सीधे सीधे आठ लिख दो एक बार, बचा क्या, ये तीन, तो मल्टीपल तीन और ये ग्यारह, तो ये ग्यारह, ठीक है। मैं निकाल के बता रहा हूँ, बाकी यहाँ से समझ में आ रहा है कि ये आठ तिहाई चौबीस है तो ग्यारह, तो चौबीस गुणे ग्यारह कर दो वही आ जाएगा, ठीक है। लेकिन मैं बेसिक बता रहा हूँ ताकि मेथड याद हो जाए। तो आठ तीन चौबीस गुणे ग्यारह कर दो, ग्यारह चौक चौवालीस और ग्यारह दूनी बाईस, बाईस और चार छब्बीस, ठीक है, तो दो सौ चौंसठ आ गया, ठीक है। मतलब ये दो सौ चौंसठ वही नंबर है जिससे, जिसमें जिसमें ये पाँच जुड़ा हुआ है इस दो सौ चौंसठ में। भाई इन तीनों संख्याओं से डिवाइड होने वाली संख्या इनका एलसीएम ही तो है, और इसमें पाँच जुड़ा हुआ है तब ना ये इससे डिवाइड हुई। उसने बोला कि वह छोटी से छोटी संख्या जिसमें पाँच जोड़ दो, तो इसमें तो पाँच जोड़ा हुआ है तब ना ये तीनों से डिवाइड है। तो हम क्या करें, संख्या निकालने के लिए जिस संख्या में पाँच जोड़ा है वो निकालने के लिए इसमें से पाँच माइनस कर दो, तो दो सौ चौंसठ में क्या घटा दो, सॉरी दो सौ चौंसठ में घटा दो पाँच, कितना आ जाएगा, चौदह में पाँच जाएंगी तो कलर चेंज कर लेता हूँ तो दिक्कत नहीं जाएगी, चौदह में पाँच गई नौ और छः में से एक गई पाँच, यानी कि two fifty nine will be right answer, option number second. ये तो डायरेक्ट दिया हुआ है इसमें कि महत्तम समापवर्तक क्या है, लघुत्तम क्या है, तो एल सी सूत्र लिख लो सबसे ऊपर, LCM into HCF बराबर पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या, ठीक है। सीधे फॉर्मूले में मान रखना है। तो एलसीएम, एलसीएम दिया है अपन को कितना, चौबीस सौ, एचसीएफ कितना दिया है सोलह, पहली संख्या एक संख्या क्या दी है चार सौ अस्सी, और दूसरी संख्या ज्ञात करनी है यानी कि बी ज्ञात करना है। तो सिंपल सा इसको सरल करना है बस, जीरो से काटो, जीरो काटने के लिए अदर कलर यूज कर लेता हूँ मैं, इस जीरो से इसको काट दो, सोलह तीन अड़तालीस काट दो, इस तीन से इसको काट दो, तीन अट्ठे चौबीस, यानी कि यहाँ पे बचा अस्सी, तो बी बराबर क्या आ जाएगा अस्सी, option B will be right answer, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखो, दो संख्याओं का लघुत्तम समापवर्तक यानी कि एलसीएम बराबर दिया है अड़तालीस सौ, उनका महत्तम यानी कि एचसीएफ दिया है एक सौ साठ, यदि उनमें से एक संख्या यानी कि ए का मान दिया है चार सौ अस्सी तो बी निकालना है, ठीक है। तो फॉर्मूला लगा देना LCM इंटू एचसीएफ बराबर ए इंटू बी, बी का वैल्यू आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर दस के जस्ट टू कॉपी है, बस थोड़ा सा संख्या चेंज की है, ठीक है। इसको मैं रख देता हूँ होमवर्क के लिए, कमेंट में इसका आंसर जरूर बताइएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो संख्याओं का लघुत्तम समापवर्तक दो सौ अस्सी और उनका अनुपात सात रेशियो आठ है, तो संख्याएं ज्ञात करो, ठीक है। तो जो संख्याएं हैं उनका अनुपात दिया है, यहाँ पर रेशियो दिया है, ठीक है, सेवन रेशियो, सॉरी कहाँ गया, यही तो है, हाँ यही है, सेवन रेशियो एट दिया है, उनका क्या दिया है, अनुपात दिया है, ठीक है।
अपन को क्या निकालना है, संख्याएं निकालना है, ठीक है। तो एक BASIC trick है, एक शॉर्ट ट्रिक है। तो सबसे पहले मैं BASIC बता देता हूँ। जो संख्याएं दी है ना, इसको x मान लो, ठीक है। मतलब कि a बराबर मान लिया अपन ने सेवन एक्स और b बराबर मान लिया कितना, एट एक्स, इसी रेशियो में दी है सात और आठ में, ठीक है। तो इसका एलसीएम, अब फॉर्मूला क्या होता है, फॉर्मूला अपन ना लिखते तो सही रहता, मैं लिख के मिटा दूंगा। LCM इंटू HCF बराबर ए इंटू बी, ठीक है, ये होता है। चलो समझ गए। तो एलसीएम दिया है कितना, दो सौ अस्सी, HCF नहीं दिया है, संख्याएं दे दी सात एक्स इंटू आठ एक्स। तो देखो इनका एलसीएम यानी कि कॉमन फैक्टर कौन सा है, एक्स, तो इसका HCF क्या हो जाएगा, एक्स, ठीक है। भाई कॉमन जो दोनों में कॉमन होता है जिसके मल्टीपल में, वही ना होता है कॉमन HCF. तो ये एक्स ले लिया अपन ने, एक एक्स से एक एक्स को काट दो तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, सात अट्ठे छप्पन एक्स और यहाँ पर जाएगा दो सौ अस्सी, ठीक है। इसको सिंपली अट्ठाईस से काट दो, अट्ठाईस धाम दो सौ अस्सी होता है, ठीक है, और अट्ठाईस दूनी छप्पन होता है। इस दो से दस को काटोगे दो पंचे दस, यानी कि x बराबर आ गया हमारा पाँच। x बराबर कितना आ गया, पाँच। हमको संख्याएं निकालनी है तो सात गुणे एक्स, सात एक्स है तो सात गुणे पाँच कर दो, यानी कि ए का मान आ जाएगा पैंतीस और बी का मान आ जाएगा आठ पंचे चालीस। ऑप्शन देख लो, ऑप्शन है सी पैंतीस और चालीस, ठीक है। शॉर्ट में कैसे करोगे, लघुत्तम समापवर्तक दिया हो तब के लिए है, ठीक है। दो सौ अस्सी दिया है, इसको सात से भाग दे दो, ये है ना सात, सात रेशियो दिया तो सात से भाग दे दो, सात चौको अट्ठाईस, यानी कि एक संख्या होने वाली क्या, चालीस। एक रेशियो दिया है आठ, आठ से भाग दे दो, आठ ती चौबीस, चौबीस चार आठ पंचे चालीस, यानी कि दूसरी संख्या पैंतीस, पहली चालीस दूसरी पैंतीस बन जाएगा। चलिए ये शॉर्ट ट्रिक है और वो BASIC था। चलिए तेरहवां क्वेश्चन है, दो संख्याओं का लघुत्तम समापवर्तक यानी कि एलसीएम दिया है एट्टी फोर, ठीक है, और HCF हमारा दिया है कितना, इक्कीस, HCF दिया है इक्कीस, ठीक है। दोनों संख्याओं का अनुपात कितना दो, वन रेशियो फोर दिया है, ठीक है। तो दोनों में बड़ी संख्या बतानी है। तो देखो मैंने अभी पिछले में बताया था, अगर रेशियो गिवन है एलसीएम गिवन, तो सिंपल से क्या करो, चौरासी लिखो, इस रेशियो से भाग लगाओ एक बार इस रेशियो से, मतलब संख्या एक के रेशियो से और संख्या दो के रेशियो से, इससे भाग लगाओगे कितना आ जाएगा, चौरासी ही आएगा, चौरासी आ जाएगा। इस चार से लगाओगे तो चार दूनी आठ और चार दूनी आठ, चार एकम चार, यानी कि इक्कीस आ जाएगा। तो बड़ी संख्या कौन सी है, चौरासी, यानी कि इसके लिए आंसर क्या हो जाएगा, चौरासी। और जो BASIC trick थी उससे करके भी देखना हो तो देख सकते हैं, ठीक है।
चलो टाइम है अभी, कर सकते हैं। चौरासी इक्कीस है तो एलसीएम इंटू एचसीएफ बराबर ए इंटू बी, वो मैं बता चुका हूँ। चौरासी करो इंटू इक्कीस करो, ठीक है। संख्याओं को क्या मान लो, एक्स और फोर एक्स, तो चौरासी गुणे इक्कीस बराबर हो जाएगा एक्स इंटू फोर एक्स, तो ये ये क्या हो जाएगा, फोर एक्स स्क्वायर सिंपली। और ये चौरासी गुणे इक्कीस, चार से काटोगे ये कितना आ जाएगा, इक्कीस चौको चौरासी, है ना, इक्कीस का स्क्वायर है और एक्स, तो एक्स बराबर कितना आएगा, ट्वेंटी वन। हमको क्या निकालना है, एक्स बराबर ट्वेंटी वन आ गया, संख्या निकालनी तो एक हो जाएगी कितनी, ट्वेंटी वन, और इक्कीस चौको चौरासी, दूसरी चौरासी। तो शॉर्ट ट्रिक से करो या बड़ी ट्रिक से करो, आंसर सेम आएंगे, ठीक है। तो आपको अगर एलसीएम दिया है, रेशियो दिया है, तो इसके चक्कर में ना पड़ना। टाइम बचाने के लिए क्या करोगे, सिंपल सा एलसीएम लिखे, एक बार एक से भाग दो इसे इस रेशियो से, एक बार इस रेशियो से, तो एक से आ जाएगा चौरासी, एक से इक्कीस, सिंपल ये संख्या है। बड़ी पूछा तो बड़ी बताओ, छोटी पूछा तो छोटी बताओ, बन जाएगा। चलो आज जो एलसीएम है, एलसीएम का ये आखिरी सवाल है। अभी बाकी के जो टाइप्स बचे हुए हैं वो एक पार्ट टू के नाम से, ठीक है, यही रहेगा, मतलब कि LCM HCF के नाम से पार्ट टू करके बना दिया जाएगा। क्योंकि देखिए आप देख सकते हैं कि ये छप्पन मिनट चौदह सेकेंड अभी हो चुका है, है ना। ज़्यादा बड़ा अपलोड कर नहीं सकते, ज़्यादा ज़्यादा बड़ा अपलोड करने में दिक्कत जाती है, आपको देखने में भी प्रॉब्लम जाती है, ठीक है। तो बड़ा वीडियो हो जाता है, इसलिए अपन इसको पार्ट टू में देखेंगे बाकी को। इसको लगा लें आखिरी क्वेश्चन के रूप में। एक और तीन सौ के बीच में कितनी संख्या है जो तीन और पाँच से विभाजित हो जाती हैं, सिंपली है। इस तरह से क्वेश्चन अगर आता है ना तो शॉर्ट ट्रिक देखो, एक और तीन सौ के बीच में पूछ रहा है कितनी ऐसी संख्याएं होंगी जो तीन और पाँच से विभाजित होंगी। तो जैसे ही विभाजित पूछ रहा है, दो संख्याएं दे दी, दो हैं, तीन हैं, चार हैं, कितनी भी दे दी, और उनसे पूछ रहा है कि विभाजित हो रही कोई सी संख्या, तो अपन को सिंपल से क्या करना है, उनका एलसीएम, तीन और पाँच का एलसीएम कितना आ जाएगा, पंद्रह, बताने की ज़रूरत नहीं है। मतलब कि अगर इस पंद्रह से जितनी यहाँ के एक और तीन सौ के बीच की संख्याएं डिवाइड विभाजित हो जाएंगी, उतनी ही तीन और पाँच दोनों से हो जाएंगी। यहाँ पे दोनों से लिखा है, ठीक है ना, अलग अलग नहीं, दोनों से, तीन से भी होनी चाहिए, पाँच से भी होनी चाहिए। तो अगर इनके एलसीएम से डिवाइड हो जाएगी तो इन अलग अलग इनसे भी हो जाएगी, तीन से भी, पाँच से भी। तो <clears throat> इसकी शॉर्ट ट्रिक मैं बता देता हूँ। अगर आप एक से तीन सौ के बीच के नंबर लिखोगे और फिर चेक करोगे तो बहुत टाइम लग जाएगा। तो इन सिंपली जिन संख्याओं से विभाजित होने का ज्ञात करना है उनका निकाल लो एलसीएम, जो कि अपन निकाल चुके हैं पंद्रह। इस पंद्रह का जितनी संख्याओं के बीच की पूछा है ना उसका ग्रेटर नंबर, जैसे एक से तीन सौ पूछा है तो तीन सौ ले लिए, दस सौ, दस से नब्बे पूछता तो नब्बे ले लेते, और जिस संख्या का पूछता उसका एलसीएम निकाल के बटे में भाग कर देते। पंद्रह दूनी तीस, यानी कि आ गया बीस। तो सिंपल सी ट्रिक है, इसमें कुछ है ही नहीं, है ना। तो आंसर क्या हो जाएगा, बीस ऐसी संख्याएं होंगी एक और तीन सौ के बीच जो तीन और पाँच से विभाजित हो जाएंगी। तीन और पाँच से यानी कि पंद्रह से विभाजित हो जाएंगी। तो इसी के साथ बने रहिए हमारे साथ। जय हिंद, जय भारत। और एक छोटी सी क्या है रिक्वेस्ट है कि थोड़ा सा शेयर कर दी, दिया कीजिए जो भी बच्चे पढ़ रहे हैं, तो हमारी भी मेहनत सार्थक हो जाएगी और उनका भी फ़ायदा हो जाएगा। ठीक है, पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।